नमस्कार किसान भाइयों, मैं प्रणव फिर से आपके अपने चैनल प्रणव कृषि केंद्र में स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ एवं कुशल मंगल से होंगे। तो किसान भाइयों, आज मैं बताने वाला हूं कि गेहूं के फसल में कम कल्ले बनने का कारण क्या है और गेहूं के फसल में रोग और कीटों का अटैक क्यों होता है। तो किसान भाइयों, हम जहां पर गेहूं लगाते हैं उस जगह के मिट्टी के अनुसार, मौसम के अनुसार अगर हम बीज का चयन नहीं करते हैं तो हमारे जो पौधे में टिलरिंग कम होती है, कल्ले कम बनती है, रोग और कीटों का अटैक होती रहती है। इसलिए हमें एक ऐसे वैरायटी या ऐसे बीज का चुनाव करना चाहिए जो कि हमारे वहाँ की मिट्टी के अनुकूलित, वातावरण के अनुकूलित हो। तभी क्या है, पौधे में अच्छी टिलरिंग होगी, पौधे में अधिक कल्ले बनेगी, पौधे में रोग प्रतिरोधक क्षमता में भी वृद्धि या अच्छा खासा रोग प्रतिरोधक क्षमता भी रहेगी। तो किसान भाइयों, अगर आप स्वयं से अच्छी बीज का चयन नहीं कर पा रहे हो तो आपके वहाँ के पुराने किसान से सलाह लीजिए, नहीं तो आपके पास कृषि विज्ञान केंद्र से सलाह लेकर बीज का चयन कीजिए। तभी क्या है, आपको एक सही फसल मिल पाएगी और अच्छी खासी पैदावार मिल पाएगी। और दूसरी बात किसान भाइयों, अगर आप अपने गेहूं के फसल में किसी भी प्रकार की ग्रोथ प्रमोटर देना चाहते हो तो आप फसल के 30 से 40 दिन के अंदर देंगे। तभी क्या है, आपको एक आपका पौधा का ग्रोथ अच्छा रहेगा, पौधे में कल्ले की संख्या में भी वृद्धि होगी और आपका फसल के उत्पादन में भी आगे जाके वृद्धि होगी। अगर इसके बाद आप किसी भी प्रकार के ग्रोथ प्रमोटर देते हो तो क्या है, हमारे फसल में उतना अच्छा खासा रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है। तो आशा करता हूं आपको एक सही और सटीक जानकारी दे पाया हूं। जानकारी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।